राजस्थान के डूंगरगढ़ से एक खबर सामने आई है। खबर ये है कि 17 वर्षीय छात्र का अपहरण हो गया है, उसका अभी तक कोई सुराग नहीं मिला है, वो लापता है और उसे ढूंढने की कोशिश की जा रही है। पुलिस उसे देश के अलग-अलग कोने में कोशिश कर रही है ढूंढने की, लेकिन अभी तक पुलिस के हाथ खाली, पुलिस के हाथ कुछ नहीं लगा। अब ऐसे में आपको बता दें कि जो लड़की के परिजन हैं वो काफी ज्यादा क्रोधित हैं, काफी ज्यादा नाराज हैं पुलिसकर्मियों से और ये मामला और भी ज्यादा तब गर्मा गया जब ये बात सामने आई है कि ये जो छात्रा है, जो नाबालिग छात्रा है, उसका अपहरण उसी के स्कूल की शिक्षिका ने करवाया है। और जब ये बात और भी ज़्यादा भड़कती तब नजर आ रही जब ये पता चला कि ये जो शिक्षिका है वो एक मुसलमान शिक्षिका है और जिसका नाम निदा बेलीम है। निदा बेलीम ने अपनी ही छात्रा का अपहरण करवाया है और जैसे ही ये खबर सामने आई उसके बाद से जो हिंदू संगठन है वो काफ़ी ज़्यादा क्रोधित है और पुलिस के हाथ में अभी तक बालिका के बारे में कोई भी जानकारी नहीं लगी है, जिसको लेकर के जो बालिका के घर वाले हैं, बालिका के जो परिजन हैं और साथ ही साथ अब हिंदू संगठन भी इसमें घुस घुस चुकी है और बालिका के घर वालों का पूरे तरीके से समर्थन कर रही है और बालिका के घर वाले जो बालिका के परिजन हैं वो और साथ साथ हिंदू संगठन दोनों मिल करके पुलिस स्टेशन के बाहर धरना प्रदर्शन कर रही हैं और ये मांग कर रही हैं कि लड़की को जल्द से जल्द ढूंढ कर लाया जाए। अब जहां एक तरफ पुलिस लड़की बालिका को ढूंढने की तमाम कोशिश में जुटी है, वहीं दूसरी तरफ उसके परिजन और हिंदू संगठन धरना प्रदर्शन कर रही हैं कि पुलिस कार्रवाई जल्द से जल्द करे और अपनी कार्रवाई में और तेजी करे। तो वहीं इस बीच एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होता नजर आ रहा है। अब ऐसा इस वीडियो में क्या है कि इस आ, ये सोशल मीडिया पर इतना वायरल हो रहा है और इस घटना से इस घटना के बीच में इस वीडियो का जिक्र क्यों आ रहा है, आपको बताते हैं हमारे इस पूरे वीडियो में। लेकिन उससे पहले आपको इस वीडियो को दिखाते हैं। इस वीडियो को दिखाने से पहले आपको ये बता दें कि ये जो वीडियो है वे विमेन पावर नाम के एक चैनल पर अपलोड किया गया है, जिसका टाइटल साफ-साफ ये दिया गया है, हेल्प प्लीज एलजीबीटी कम्युनिटी। अब इस घटनाक्रम में ये वीडियो कहां से आता है, सबसे पहले आप वीडियो देखिए, फिर आपको बताते हैं कि आखिर इस वीडियो में क्या दिखाया गया है, कौन है इस वीडियो में और साथ ही साथ इस वीडियो को इस घटना से क्यों जोड़ा जा रहा है।
हमें पता चल गया है कि वहाँ पे डूंगरगढ़ में दंगे हो रहे हैं और आप सबको ऐसा लग रहा होगा कि इन्होंने मुझे बहला फुसला के किडनैप किया है या फिर इनके घर वालों ने किडनैप किया है। ऐसा कुछ नहीं है, हम दोनों अपनी मर्जी से आए हैं क्योंकि हम दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं और हम एक दूसरे के बिना नहीं रह। आपको ऐसा लग रहा होगा कि इन्होंने ये वीडियो ज़बरदस्ती बनवाई है मुझसे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
मैंने खुद ने ये फैसला किया है कि हम ये वीडियो बनाएंगे और सबकी गलतफहमी दूर करेंगे कि इन्होंने कुछ नहीं किया है, हम अपनी मर्ज़ी से हैं और हम दोनों एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे रह के उनकी शादी हो जाती और वो मुझसे बर्दाश्त नहीं होता।
और अल्लाह की कसम हम लोग अपनी मर्ज़ी से आए हैं। मैं इसको बहला फुसला के नहीं लाई हूँ, हम लोग खुद अपनी मर्ज़ी से आए हैं। वहाँ पे फालतू के दंगे मत करो।
फालतू के दंगे मत करो, लोगों की जान जाएगी। और अगर ये वीडियो देख के आपको ये लग रहा है कि मैं इन्होंने फिर से मुझे ज़बरदस्ती की, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सबकी कसम खा के बोल रही हूँ, हम दोनों बहुत दूसरे एक दूसरे से प्यार करते हैं और मैं कोई बेवकूफ़ थोड़ी हूँ कि इनकी बातों में आ जाऊँगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हम दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं और बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि इन्होंने हमें मुझे बहला फुसला के कुछ किया है।
तो देखा आपने इस वीडियो को। इस वीडियो में साफ-साफ, ये इस वीडियो के टाइटल में साफ-साफ लिखा हुआ है कि हेल्प प्लीज एलजीबीटी कम्युनिटी। इस वीडियो के अंदर दो लड़कियां हैं, एक है नाबालिग छात्रा जिसका अपहरण करवाया गया है, ऐसी खबरें आ रही हैं, और दूसरी है उसी की शिक्षिका यानी कि निदा बहलीम। जी हाँ, ये दोनों वही लड़कियां हैं जिनकी खोजबीन की जा रही है, जिनकी तलाश की जा रही है, जिनके बारे में ये खबर आ रही है कि उसकी नाबालिग की जो शिक्षिका है उसने उसका अपहरण किया है। लेकिन इस वीडियो के सामने आते ही ये बात साफ-साफ होती नजर आ रही है कि इस नाबालिग का अपहरण नहीं करवाया गया है, उसने वो अपनी मनमर्जी से अपने घर से अपनी शिक्षिका के साथ भागी है। और वो इस वीडियो में साफ-साफ ये कहती भी नजर आ रही है, जैसा कि आपने इस वीडियो को देखा होगा, इस वीडियो में वो साफ-साफ कहती नजर आ रही है कि वो अपनी ही शिक्षिका से प्रेम करती है। दोनों एक दूसरे से काफी ज्यादा प्रेम करते हैं और उनका रिलेशन काफी समय से चलता आ रहा है और अब वो एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते हैं, इसीलिए वो अपना घर छोड़कर अपनी ही टीचर के साथ भाग गई है। और वो ये भी अपील करती इस वीडियो में दिख रही है कि जो उनकी टीचर है उनके घर वालों को परेशान ना किया जाए, क्योंकि वो अपनी मर्जी से भागी है और इस वजह से कोई भी दंगा फसाद ना किया जाए, क्योंकि डूंगरगढ़ में काफी दंगा फसाद हो रहा है, दुकानें तक बंद करवा दी जा रही हैं दंगा फसाद के चक्कर में। अब ऐसे में जैसे ही ये वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आई है उसने हड़कंप मचा दी है। जिस तरीके से ये दोनों जो लड़कियां हैं वो ये कहते नजर आ रही हैं कि वो एक दूसरे से प्रेम करती हैं और अपनी मन मर्जी से अपना घर छोड़कर भागी हैं। अपने माता-पिता से भी ये प्रार्थना करती नजर आ रही हैं, माफी मांगती नजर आ रही हैं कि उन्हें माफ कर दे, उन्हें अ, उन्हें किसी ने नहीं फंसाया है। क्योंकि बात ये नाबालिग पे ये आ रही है कि उसे उसकी शिक्षिका ने अपहरण किया है, तो जो नाबालिग है वो बार-बार इस वीडियो में एक चीज़ को रिपीट करते नजर आ रही है कि उसको उसकी टीचर ने अप, उसका अपहरण नहीं किया है, वो अपनी मनमर्जी से अपनी टीचर के साथ भागी है और उसी के साथ अपना पूरा जीवन व्यतीत करना चाहती है। और साथ ही साथ वो थोड़ी दुखी भी इस वीडियो में नजर आ रही है, लेकिन इस चीज़ की अपील करती हुई इस वीडियो में बार बार बोलती हुई दिख रही है कि वो अपनी टीचर के साथ ही रहना चाहती है। उसकी टीचर ने उसके उसको नहीं बहलाया फुसलाया है, वो उससे बहुत प्रेम करती है और इनका रिलेशन काफ़ी समय से चला आ रहा है। तो उन्हें ना ढूंढा जाए, वो साथ में रहना चाहते हैं, कोई भी दंगा फसाद ना करे और उन्हें चैन से रहने दे, क्योंकि वो एक लेस्बियन है। जी हाँ, इस वीडियो में उन्होंने ये भी साफ कर दिया कि वो एक लेस्बियन है और उन्हें साथ में रहना है, वो एक दूसरे से प्यार करती हैं और एक दूसरे के साथ रहना चाहती है, वो किसी और के साथ नहीं रह सकती हैं, इसलिए वो अपने घर को छोड़ के आई हैं। उन्हें कहीं ना कहीं यही लग रहा होगा कि उनके घर वाले उनको नहीं समझेंगे, क्योंकि अभी तक हमारे समाज में एलजीबीटी कम्युनिटी को सपोर्ट कहीं ना कहीं नहीं किया जाता है, इसलिए उन्होंने ये चैनल क्रिएट किया। उसके बाद इस चैनल पे अपनी ये वीडियो डाली। चैनल के माध्यम से वीडियो की कोई पुष्टि नहीं की जा रही है, लेकिन जैसे ये वीडियो सामने आई है उसके बाद से यही माना जा रहा है कि ये वीडियो इन्हों ये जो चैनल है इन्हीं ने क्रिएट किया है और इन्होंने ही इस चैनल को क्रिएट करने के बाद अपनी ये वीडियो बनाई है और सोशल मीडिया पे डाला है, क्योंकि ये नहीं चाहते किसी भी तरीके की दंगा फसाद हो, क्योंकि डूंगरगढ़ में काफ़ी दंगा फसाद हो गया है, लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और हिंदू संगठन जो है और लड़की के जो परिजन हैं, जो नाबालिग के परिजन हैं, वो अभी तक इसी बात की मांग कर रही हैं कि जल्द से जल्द उन्हें तलाश किया जाए। हालांकि इस वीडियो के साझा होने के बाद से पुलिस लगातार इसको खोजने में जुटी हुई है कि आखिर किस लोकेशन से इस वीडियो को डाला गया है। लोकेशन की खोजबीन की जा रही है, लेकिन वीडियो में दोनों लड़कियों की तरफ से ये साफ-साफ कह दिया गया है कि उन्हें ढूंढने की कोशिश ना की जाए, वो एक दूसरे के साथ रहना चाहते हैं और किसी और के साथ नहीं रहना चाहते हैं, इसी वजह से ना उन्हें ढूंढा जाए और अपने माता-पिता से भी वो माफ़ी मांगती नजर आ रही हैं, लेकिन ये भी कहती नजर आ रही हैं कि वो घर वापस नहीं जाएंगी, वो एक दूसरे के साथ रहना चाहती हैं। अपने मन मर्जी से दोनों ने घर छोड़ा है और अब दोनों एक दूसरे के साथ अपना पूरा जीवन व्यतीत करने वाली है।